वेल दही भले तो आपने बहुत बार खाय होंगे आज उनी दही भलों को ट्विस्स देते हुए मैंने ये दही की गुजिया बनाई है ये इनके अंदर ड्राइफूरूट स्टफ होता है ये गुजिया के शेप में होती है और काफी क्रंची सा नटी सा टेस्ट आता है इसमें अब बनाई जाती है जो पेशल गेस्ट के लिए घर में बनाई जाती है सिंस फेस्टिवल्स आर अराउंड दर कॉर्नर तो आइट दिस आउट आइफू लाइक रेसिपी दो सब्सक्राइब और कमेंट बिलो तो हम रेसिपी स्टार्ट करते है और दही गुजिया के लिए जो इंग्रीट्स हमें चाहिए वह ये है दही गुजिया के लिए मैंने ये एक काटोरी मा की धुली दाल ली है इसको उडद की धुली दाल भी बोलते थैं एं इनको मैंने ओवरनाइट सोक करके रख दिया था और साहथ में वनफोर्थ कटोरी ये मूंकी दाल है इसको भी रात को ही मैंने भिगो के इन दोनों को बिल्कुल भी minimum रखेंगे, बिल्कुल मैने पानी नहीं डाला है, और बिल्कुल सुखी-सुखी दाल ही मैं पीस लूँगी mixi में, ये दाल अब पिसके तयार है, और ये देखिये, बिल्कुल dry है ये, इसमें कुछ भी water का content नहीं है, बिल्कुल सुखी हुई दाल है ये, इसक लूँगी साथ में, लेकिन उससे पहले हम ये अपनी जो मा की दाल, पिसी हुई दाल है, ये हम एक चौड़े मूँ वाले बरतन में निकाल लेंगे, इस दाल को हमें आगे फेटना होता है, इसमें air content बरना होता है, ताकि ये बहुत fluffy सी बन जाए, तो जिस बरतन में आपका हाथ easily चल जाए, इसको फेटने के लिए, ऐसे बरतन में इसको निकाल लीजेगा, ये मैंने मूँ की दाल भी अब सेम बाउल में ले रही है, और अब इसको भी मैं पीस दूँगी, और ये दोनों दाले अब पिस गई है, मा की दाल भी नीचे पिसी हुई है, और ये मूँ क की दाल भी है, मूँ की दाल क्योंकि बहुत कम थी, तो आप छोटे जो चटनी वाला बाउल होता है, उसमें भी उसको पीस सकते हैं, लेकिन पीस्ता हमें इसको बारी की है, हमें उसके मोटे क्रंचे मूँ में ना आए हैं, तो वो ही बिटर रहता है, अब इस रेसिपी का मे बारी फूली गुजया बनेंगी, इसलिए दाल को फेटना और उसमें हवा बरना बहुत जरूरी है, यह आप हाथ से भी कर सकते हो, और मशीन अगर आपके पास है फेटने के लिए, तो आप उससे भी कर सकते हो, दोनों ही तरीके से, मशीन से थोड़ा ऐजी हो जाता है, टा इसको फेटना होता है और फिर ये देखिए ये भी मैंने करा है बट हाथ से भी बहुत अच्छी दाल फूलती है और बड़े अच्छे सॉफ्ट गुजया हाथ से भी बन जाती है और अब हम एक बार टेस्ट कर लेंगे के हमारी दाल फ्लॉफी हुई है के नहीं उसके लिए मै अच्छे से फ्लॉफी हो गई है और अब ये गुजया बनाने के लिए एकदम तयार है अब हम अपनी गुजया बनानी स्टार्ट करेंगे और ये मैंने उसके लिए अंदर स्टफिंग के लिए थोड़ा सा ड्राइफ रूट लिया है जिसको मैंने थोड़े चोटे पीसे मे काट लिया है इसमें काजू है बदाम है पिस्ता है किश्मिश है इन सब का बहुत अच्छा नटी सा फ्लेवर आता है और ये क्रंची भी बनाते हैं गुजया को और ये एक पॉलतिन लिया है मैंने और इसमें मैं पहले थोड़ा नीचे पानी लगाऊंगी अच्छे से और बनाने के लिए मैंने नीचे पॉलतिन को अच्छे से डाम कर लिया है पॉलतिन हो सके तो थोड़ा मोटा लीजेगा आपको बनाने में थोड़ा कमफोर्टेबल रहेगा और ये फिर मैंने दाल का एक पोर्शन लिया है और इसको हम हातों से पहले अच्छे से स्प्रेड कर गोल गोल जैसे कोई आलू की टिक्की बनाते हैं ऐसे मैंने पॉल थिन पे ही इसको अच्छे से स्प्रेड किया है और फिर इसके बाद इसमें ड्राइफूरूट का क्रंच डालेंगे और ये बीच में तोड़ा सा ड्राइफूरूट स्टाफ किया है आप चाहो तो इसमें अपने अकॉर्डिंगली इंग्रीडियन्स कोई भी आड़ अन कर सकते हो कुछ लोग इसमें बीच में अद्रक हरी मिच्ची भी डालते हैं बट मुझे कई बार मुँ में जब अद्रक का कोई खड़ा पीस ऐसे आता है तो उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता इसलिए मैं नहीं आड़ कर रही हूँ आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंगली इसमें कोई और चीज़ें भी आड़ कर सकते हो कई लोग हरी मिर्ची धनिया सब कुछ इसके बीच में डालते हैं और यह मैंने ऐसे इसको फोल्ड कर दिया गुजिया को और उसके बाद साइडों से अच्छे से प्रेस कर दिया है पॉल्थिन को फोल्ड कर दिया और फिर यह देखिए खोला तो जब उसका उपर से पॉल्थिन का लेयर उटता रहा तो प्रॉपर हमारी गुजिया बन गई यह साइडों से अच्छे से प्रेस करिएगा वरना तेल में कई बार गुजिया फट जाती है या खुल जाती है तो इसलिए साइडों से अच्छे से उसको प्रेस करिएगा और ये हमारी दही गुजिया बन के तयार है हम बना के इसको साथ के साथ मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया था उसी में डालते जाएंगे एक एक करके ओईल बहुत जादा गरम नहीं चाहिए आप एक बार पहले तेल को अच्छे से गरम कर लीजिए और फिर गैस स्लो कर दीजिए और इसको हम स्लो पे ही बनाएंगे स्लो पे ही क्योंकि वो अंदर से वरना कच्छे रह जाते हैं उपर से तो बहुत जल्दी डाल पक जाती है और कलर भी आजाता है बट अंदर से कच्छा रह जाएगा इसलिए उसको स्लो पे ही बनाएगा ये देखिए मैं ये एक और गुजिया आपको बनाके दिखा रहे हूँ इस तरह से एक पोर्शन दाल का लेके हम उसको टिकी की तरह जैसे हम आलू की टिकी बनाते हैं ऐसे उसको स्प्रेड कर लेंगे हाथ से ही और फिर इसके बीच में ड्राइफ्रूट स्टफ करेंगे ड्राइफ्रूट का इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है और फिर ये मैंने इसको पॉल्थिन को ऐसे फोल्ड कर दिया और फिर साइडे थोड़ी सी साइडे पहले दबाएं फिर एक बार खोल के फिर दुबारा साइडे थोड़ी सी दबाएंगे और ये गुजया दूसरी वाली भी मैं फ्राइ कर लूँगी पहले वाली गुजया मैंने और गरम पानी में डिप करके रख दी थी पानी में हलका सा नमक और हिंग भी डालेगा उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और ये second गुजिया भी मैंने तेल में डाल दी है और slow पे ही हम इसको बना रहे हैं तेल पहले से अच्छा सा गरम था और अभी इसको slow पे थोड़ी देर सिखने के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि वो अंदर से भी पक जाए और गुजिया मेरी बन के तयार है अब हम ये दही को फेट लेंगे दही को जो घर का दही होता है उसको गाड़ा करने का तरीका यह होता है कि आप उसको एक बार छनी से छान लेजे तो आपका दही बिल्कुल गाड़ा गाड़ा नीचे भलों के लिए बन के त्यार होजाएगा इसमें लोग हींग नमक और कुछ करते हैे बहुत स्मक्तर हिंग के अए करता है तो आपकी पाद सोगने दही और नमक डाल सकते हो और ये दही मेरा चंग गया है और ये दही अच्छे से गाड़ा हो गया है अब मैं इसमें गुजिया की प्लेटिंग स्टार्ट करूँगी मैंने ये प्लेट में पानी में से गुजिया निचोड के रख ली थी और इसके उपर अब मैं ये दही डाल दूँगी गुजिया बहुत ही सॉफ्ट बनी है और नट्स की वज़े से उसमें क्रंच भी बहुत अच्छा आया है और जो ये बचा हुआ ड्राइफ्रूट था वो भी मैंने उपर ही डाल दिया है ड्राइफ्रूट भी दही में भी इवन बहुत अच्छा क्रंच देता है और ये बाकी के मसाले भी हम डालने स्टार्ट करेंगे ये थोड़ा सा जीरा पाउडर था मिर पास जो मैंने पहले से भून के रखा हुआ था वो डाला है लाल मिर्ची डाली है नमक हम दही में पहले से डाल चुके थे इसलिए हम नहीं डालेंगे बुने हुए जीरे पाउडर का भी इसमें उपर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और ये इमली की चटनी है जो ये मैं घर में पहले से बना के रखती हूँ गुर्ड की और इमली की चटनी तो ये अब मैं डालूंगी इसमें अगर आप इमली की चटनी की रेसिपी भी देखना चाहते हो तो डू कमेंट बिलोव मैं अपनी ये इमली की चटनी की रेसिपी भी शेयर बहुत ही जल्दी आप से करूँगी और फिर ये उपर से थोड़ा हरा धनिया जो मैंने अलरड़ी धो के सुखा के रखा हुआ था वो डालेंगे और ये हरी चटनी है ये भी मैंने पहले से बना के रखी हुई थी इसकी रेसिपी मैं अलरड़ी शेयर कर चुकी हूँ ये भी बीच में उपर से डालेंगे जो एक बहुत अच्छा सा टांगी फ्लेवर आपके दही गुजया को देगी और फिर ये उपर से थोड़ा सा अनार भी डाला है अपकोस वो दिखने में तो बहुत सुन्दर लगता ही है आपकी डिश को बहुत प्रेजेंटेबल बनाता है और बट इसका टेस्ट भी अनार का बीच म में बहुत अच्छा आता है तो ये भी जरूर आट करिएगा और ये हमारी दही गुजया सर्फ हो गई है बहुत ही कम इंग्रीडियन्स के साथ बहुत क्विकली आप ये रेसेपी बना सकते हो और टेस्ट डिलिशिस बहुत ही खटा मीठा सा चाट जैसा इसका टेस्ट होता है जो बहुत अच्छा टेस्ट आता है उसमें ड्राइफ रूट उसको एक अलग सा क्रश देते हैं तो इफ यू लाइक रेसेपी दो हिट लाइक बटन कमेंट बिलो और सब्सक्राइब चैनल थैंक्स फो वाचिंग दे रेसेपी दू ट्राइब देस एं लेपी नो कि आप